Hey, all right, and welcome to all in today's the Hindu news discussion. Now daily के बेसिस पर हम पेज वाइज डिस्कशन करते हैं और एक हर एक पर्टिकुलर न्यूज़ से आपको बताते हैं कि पर्टिकुलर प्रीलिम्स से कैसे क्वेश्चन फ्रेम हो सकता है, मेंस से कैसे क्वेश्चन फ्रेम हो सकता है और Monday to Friday answer writing भी की जाती है। तो चलिए सबसे पहले ओवरऑल न्यूज़पेपर का डिस्कशन देख लेते हैं, कौन-कौन सी आ, जो हेडलाइंस हैं। देखिए पेगासस बहुत ज़्यादा फैल रहा है अब तो, जो देश के पीएम हैं, टेलीग्राम के फाउंडर हैं, प्रेसिडेंट हैं इराक के, इजिप्ट के प्राइम मिनिस्टर हैं, मोरक्को के प्राइम मिनिस्टर हैं, राइट। इनके भी अकाउंट को जो है टारगेट कर लिया गया है पेगासस स्पाईवेयर ने, राइट। तो इसको डिस्कस करेंगे ये क्या है पेगासस को डिटेल में। केस स्टडी बताती है कि बहुत सारे जो चिल्ड्रंस हैं उन्होंने लॉस्ट किए अपने केयर गिवर्स मतलब पेरेंट्स को, ठीक है। सीबीआई बहुत सारे देखिए तिहाड़ जेल है या कोई भी जेल है वहाँ पर डेथ होती है, कस्टोडियल डेथ, तो सीबीआई के पास अभी भेजा गया है, सीबीआई के बारे में पढ़ेंगे, राइट। यहाँ पर देखिए लिंग्यार्ड्स, कुछ पॉलिटिकल यहाँ पर न्यूज़ आई है, बट हम यहाँ पर आपको लिंग्यार्ड से रिलेटेड जो, जो फाउंडर थे उनके बारे में बताएंगे, क्योंकि इनके बारे में प्रीलिम्स UPSC पूछ सकती है, तो डिटेल में इसका जो है नोट्स हम आपको शेयर करेंगे, प्लस उसकी वीडियो में भी एक्सप्लेन करेंगे। आईएमडी के बारे में जानकारी लेंगे। दूसरा है फिर एडिटोरियल है। देखिए प्रिविलेज मोशन इस एडिटोरियल में आया है, इसको प्रीलिम्स के बेसिस में, बाकी मेंस के बेसिस पर एडिटोरियल करेंगे। पूरे एडिटोरियल्स होंगे। आ, कैसे इंडिया को तालिबान के साथ टॉक करनी चाहिए, ओपन टॉक, ओ, ओपेक और ओपेक प्लस डीआरडीओ ने डिस्कस करेंगे। इलेक्टोरल बॉन्ड को जो है डिस्कस करेंगे। और यूनेस्को, देखिए यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में डालती है बहुत सारी चीज़ों को, सिटी हो गई, कोई लेक हो गया, राइट। बट यूनेस्को हटा भी सकती है, ठीक है। अभी लीवरपूल जो है उसको हटाया है, एक इंग्लिश सिटी है लीवरपूल। अभी ऐसा क्यों है और इससे पहले भी क्या यूनेस्को हटा चुकी है, इसको डिस्कस करेंगे डिटेल में, राइट। और बिजनेस न्यूज़ में हम क्या डिस्कस करेंगे, आईबीबीआई को डिस्कस करेंगे, ये क्या है और कंपनी रिलेटेड डिस्प्यूट होते हैं तो वो कैसे सॉल्व होते हैं। देखिए सबसे पहले आपको टेलीग्राम एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है, सर्च बॉक्स में टाइप करना है at the rate P R publication, तो आप इस फ्री ग्रुप से ज्वाइन हो जाएंगे। अब नाउ यहाँ पर होता क्या है, देखिए डेली के जो UPSC मेंस क्वेश्चन होता है, अभी जी एस फोर एथिक्स से चल रहा है, तो उसके जो हमारे पेड यूज़र होते हैं वो आंसर राइटिंग भी हम यहाँ पर, चाहे आप हिंदी माध्यम के हो या अंग्रेजी माध्यम के हो, हम यहाँ पर शेयर कर देते हैं। आप भी चाहते हैं आप pr publication के पेड ग्रुप से ज्वाइन हो और UPSC की जर्नी हमसे हमारे साथ आगे तय करें तो yearly plan ज्वाइन कर सकते हैं सिर्फ फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ में। डेट वाइज करंट नोट्स, ये सब चीज़ें आपको अवेलेबल हो जाएंगी। NCERT test series, UPSC CSAT का वीडियो कोर्स, अगर ये तीनों एक साथ लेना चाहते हैं लाइफ टाइम, एक बार पेमेंट कर दी उसके बाद एक्सेस के लिए पेमेंट नहीं करनी पड़ेगी। नाइन नाइन्टी नाइन रुपीज़ में तीनों प्लान आप एक साथ ले सकते हैं। लेना बहुत सिंपल है, दिए गए नंबर पर google pay फ़ोन पे करना है, जो भी पेमेंट करेंगे उसकी स्क्रीनशॉट सेम नंबर पर व्हाट्सएप करनी है और हम आपको अपने टेलीग्राम प्राइवेट ग्रुप से ऐड कर लेंगे। नाउ स्टार्ट करते हैं आज का डिस्कशन। सबसे पहले telephone number linked to 10 prime minister, 3 president and king appeared on the list of potential target for spying using the Pegasus spyware. और पेगासस बनाया है एनएसओ ग्रुप, जो कि इजराइल एक इजरायली कंपनी है, राइट। अब देखिए यहाँ पर क्या होता है, इसराइल जब भी किसी को पेगासस देता है, यानी कि एनएसओ जो ग्रुप है पेगासस देता है, तो क्लेम भी करता है कि ये किस आ, सरकार ने खरीदा है, ठीक है, ये वो बताता भी है ओपनली भी, ये चीज़ें होती हैं, राइट। तो ये सब चीज़ें हमने देखने को मिली। बट इंडिया के लेवल पे क्या हो रहा है, वेस्ट बंगाल, अब यहाँ पर ममता बनर्जी को क्या लग रहा है, और बहुत सारे एक्सपर्ट ये भी कह रहे हैं कि बहुत बार जैसे 2012 में हिमाचल प्रदेश में क्या हुआ था, कल के एडिटोरियल में हमने पढ़ा था कि नई सरकार आती है और जो नए डीएसपी हैं, एसपी रैंक है, उनको रेड करती हैं, यानी कि उनके फ़ोन चेक करना, ये सब चीज़ें ये वो रेड करती है। तो सिमिलर अभी ऐसा भी हो रहा होगा कि जो हमारी ही सरकार है, जो मेन इलेक्शन कमिश्नर के इलेक्शन कमिश्नर हैं, जो मेंबर्स हैं, जो जर्नलिस्ट हैं, उनके फ़ोनों को हैक किया जा रहा है गवर्नमेंट के बिहाफ में, राइट। तो वेस्ट बंगाल की चीफ मिनिस्टर ममता बनर्जी कहती हैं कि हमें सुप्रीम कोर्ट से कि आप सुओ मोटो एक्शन लीजिए। सुओ मोटो का मतलब खुद से इंटरवीन कीजिए, राइट। और and ask all the opposition parties to form a united front against the BJP, और बीजेपी के अगेंस्ट एक अलग से अपना ब्लॉक बनाइए। तो दूसरा ये भी बोला गया है कि या तो सुओ मोटो स्टार्ट करें, खुद से ही अपना डिसीजन सुनाएं, या आप एसआईटी स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम को सेटअप करें उनको मॉनिटर करने के लिए। तो ये पूरा आर्टिकल हमने पढ़ लिया है। यहाँ पर से हम पढ़ेंगे पेगासस। Now Pegasus malicious software है और ये सिंपल बिना किसी लिंक के आपके फ़ोन में घुस सकता है। सिर्फ एक व्हाट्सएप मिस्ड कॉल से, आपका सिर्फ व्हाट्सएप पता होना चाहिए, उस साइट से व्हाट्सएप मिस्ड कॉल आई और आप क्या होंगे, आप में पेगासस स्पाईवेयर जो है वो इंस्टॉल हो जाएगा। ये डेवलप किया है इजरायली एक कंपनी है एनएसओ ग्रुप द्वारा 2010 में। जो earliest version of Pegasus discovered which was captured by researcher in 2016। इससे पहले का जो वर्जन है 2016 में ही अपडेट किया गया, जिसको स्पीयर फिशिंग भी कहा जाता है, राइट। और इसको जीरो क्लिक अटैक, ये टर्म हमेशा इंपॉर्टेंट याद रखना। पेगासस स्पाईवेयर जो मैलिशियस सॉफ्टवेयर है उसको जीरो क्लिक अटैक भी कहते हैं, यानी कि आपको कोई क्लिक करने की ज़रूरत नहीं है किसी लिंक में, फिर वो खुलेगा, फिर फेसबुक का लॉगिन मांगेगा, ऐसा कुछ नहीं होता। जैसे फिशिंग में होता है। फिशिंग क्या होती है, आपको मैं कहूँगा ये लिंक है, आप क्लिक करेंगे, इंटरफेस खुलेगा, आप में आएगा सबसे पहले फेसबुक लॉगिन कीजिए। बट वो जब आप फेसबुक लॉगिन कर रहे होगे वो इंटरफेस जो है नकली होगा, शीडो इंटरफेस होगा, मतलब देखने को फेसबुक लगेगा पर फेसबुक होगा नहीं। जैसे आप लॉगिन करेंगे वैसे ही ईमेल आईडी और पासवर्ड मेरे जीमेल में आ जाएंगी। बट ये जीरो क्लिक अटैक सॉफ्टवेयर है, यानी कि डायरेक्टली आपकी व्हाट्सएप मिस्ड कॉल करेंगे तो आपके फ़ोन के डेटा सब हमको मिल जाएगा। कौन कौन से रिसेंट स्टेप लिए गए हैं सरकार के द्वारा ये पूछा जाता है। ये जो भी मैं न्यूज़ बताता हूँ वो प्रीलिम्स और मेंस के बेसिस पर कंप्लीट ही बता देता हूँ, ठीक है। ऐसा नहीं कि प्रीलिम्स के लिए आप पेगासस पढ़ रहे हो, मेंस के लिए कुछ और ज़रूरत पड़ रही है किसी और दूसरे सोर्स में। तो भारत सरकार ने साइबर सुरक्षा Bharat initiative, national cyber security coordination, स्वच्छता केंद्र 2017, I four C Indian cyber crime coordination centre, CERT In computer emergency response team, ये सब चीज़ें। भारत में कोई कानून है क्या? Yes, I T act 2000, personal data protection bill 2019, और इंटरनेशनल आई टी यू भी इसको संभालती है। और एक बुदापेस्ट कन्वेंशन है साइबर क्राइम के लिए, भारत उसका सिग्नेटरी नहीं है अभी, राइट। नाउ सिंपल सी बात है, जो पहली न्यूज़ है एक चीज़ बता देता हूँ, जैसे कोविड से डेथ हो रही है तो सर्टिफिकेट में ये थोड़ी ना लिखा होगा कि आ, ये ऑक्सीजन की कमी से हुआ है, ठीक है, ये डेथ ऐसा नहीं लिखा होगा कि ये ऑक्सीजन की कमी से हुई है डेथ। तो अभी उनके पास कोई डेटा ही नहीं है और सरकार तो ये भी कह रही है कि ऑक्सीजन की वजह से, मतलब लैक ऑफ ऑक्सीजन की वजह से कोई डेथ ही नहीं हुई है, राइट। तो इस पर एक्सपर्ट ये सब कहते हैं कि कोई सर्टिफिकेट में लैक ऑफ ऑक्सीजन का कोई रीज़न नहीं लिखा है, राइट। तो डायरेक्टिव वो लिखेंगे कोविड नाइन्टीन से डेथ हुई है। स्टडी कहती है कि बहुत सारे 1.2 लाख इंडियन चिल्ड्रन जो हैं वो अपने पेरेंट्स को खो चुके हैं और ऐसा ही वर्ल्ड लेवल का भी एग्जांपल दिया है, बट यहाँ पर मैटर ये करता है कि सरकार ने इनके लिए क्या किया है, ठीक है। 20 साल तक इनको एजुकेशन फ्री मिलेगी, 5 लाख रुपए मिलेंगे, राइट। ये सब चीज़ें अभी गवर्नमेंट ने इनिशिएट किया है। High court transfer Tihar jail inmates death inquiry. अब ऐसी कस्टडियल डेथ होती रहती हैं तो पुलिस रिफॉर्म्स की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। बट अभी हमारा मुद्दा क्या है, हम जो पढ़ने वाले हैं वो ये है कि इस मुद्दे को सीबीआई को सौंप दिया गया है, ठीक है। Moves come after Delhi police fails to make headway in the case, CBI asked to file report by September 29। CBI को बोल दिया गया है कि आप जांच कीजिए कैसे तिहाड़ जेल में कुछ लोग मारे जा रहे हैं। सीबीआई अपने आप में ही अलग बॉडी है और आपसे डायरेक्टली पूछा जा सकता है सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन के बारे में। ये department of personnel, ministry of personnel, government of India के अंदर आता है और सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट रोड कन्विक्शन रेट इसका 65 से 70% है, यानी कि अगर 100% केस आ रहे हैं तो 70% सॉल्व हो जाते हैं। पर क्वेश्चन हमसे पूछा जाता है कि सीबीआई के डायरेक्टर को कैसे अपॉइंट किया जाता है। 2014 तक क्या होता था, डीएसपी एक्ट, मतलब दिल्ली के जो ऑफिसर्स होते हैं उनके बेसिस पे 1946 डीएसपी एक्ट 1946 के बेसिस पे अपॉइंट किया जाता था। बट 2014 में क्या हुआ, लोकपाल एक्ट आता है और बोलता है कि नहीं, एक कमेटी बनानी चाहिए। कमेटी के हेड होंगे prime minister, leader of opposition, जो दूसरे मेंबर होंगे leader of single largest party, just chief justice of India या सुप्रीम कोर्ट के जज। फिर होम मिनिस्टर इनको नाम देंगे और कमेटी डिसाइड करेगी कि कौन सीबीआई के डायरेक्टर होंगे। इनका टेन्योर होता है 2 साल का और इनकी गाइडलाइंस लिखी गई हैं सीवीसी एक्ट 2003 के अंदर। नाउ यहाँ पर देखिए, Lingayats don't want a dictate from Delhi on CM. हालांकि ये पूरा जो आर्टिकल है, न्यूज़ है, मैं पहले पढ़ाने वाला नहीं था, राइट, क्योंकि ये पूरा पॉलिटिकल ओरिएंट है, क्योंकि न्यूज़ से आपको मतलब रिलेटेड रिलेशन ही नहीं है इसमें, ठीक है, जो यूपीएससी प्रीलिम्स में पूछा जाएगा। बट यहाँ पर टर्म मैं जनरली देखता हूँ कि टर्म्स कौन-कौन से पूछे जा रहे हैं, क्योंकि उनके बेसिस पे ही आपसे आंसर पूछा जाता है, राइट।
Support for Karnataka Chief Minister B S Yediyurappa following speculation that he has been asked by BJP High Command to quit his post has been pouring in from Lingayats MLA of the Congress and sharing headling mass of Lingayats community. अब देखिए लिंगायट्स कौन है। अब लिंगायत भी एक बहुत बड़ी कम्युनिटी है साउथ की, और जैसे बुद्धिज़्म होता है ना, जैनिज़्म होता है, वैसे ही लिंगायट्स भी होते हैं, और वहाँ से लिंगायट्स एमएलए भी खड़े हो रहे हैं ताकि अपनी कम्युनिटी के लिए रिप्रेजेंटेटिव बने। तो हालांकि ये पूरा न्यूज़ है बीजेपी पॉलिटिकल ओरिएंटेड है, बट मैं यहाँ पर से आपको बताऊंगा लिंगायट्स, लिंगायट्स से रिलेटेड इनके फाउंडर जो कि डायरेक्टली, अ, पर्सनालिटी बेस्ड क्वेश्चन में पूछे जा सकते हैं। पर्सनालिटी बेस्ड मतलब क्या होता है, मैं पर्सनालिटी टेस्ट के बारे में बात नहीं कर रहा हूँ, इंटरव्यू में नहीं। पर्सनालिटी बेस्ड यानी कि किसी, अ, बंदे के बारे में पूछ देंगे, जैसे दलाई लामा के बारे में पूछेंगे, ठीक है, इस तरह से हमेशा पूछा जाता है UPSC प्रीलिम्स में। देखिए न्यूज़ में पहले भी आए थे हु वाज लॉर्ड बसवेश्वरा, इनके बारे में पूछा जाएगा, प्रीलिम्स लेवल है। लॉर्ड बसवेश्वरा, उनकी फिलोसफी क्या है। मेंस में six school of Indian philosophy पूछा जाएगा, ये इंडियन आर्ट एंड कल्चर का क्वेश्चन है। लॉर्ड बसवेश्वरा इंडियन ट्वेल्थ सेंचुरी के स्टेट्समैन, फिलोसोफर, पोइट, लिंगायत संत हैं। लिंगायत संत वो होते हैं जो शिवा की भक्ति में समाये रहते हैं, शिवा फोकस्ड भक्ति मूवमेंट है, और ये सोशल रिफॉर्मर कर्नाटक का भी रहे हैं। ये जब कालाचुरी डायनेस्टी या कल्याणी चालुक्य की डायनेस्टी थे तब के हैं। He was active during of rule of dynasties but reached his peak of influence during the rule of king Bijjala second Karnataka. तो इनकी पीक या इनका जो मूवमेंट है वो कब फैला बहुत ज़्यादा, जब कर्नाटका के जो राजा हैं किंग बिजल्ला सेकंड के टाइम में। लिंगायट्स के ये फाउंडर रह चुके हैं, मतलब ये एक तरह से लिंगायट्स बुद्धिज्म तो किसको मानते हैं, बुद्ध को। ये है सन शिवा फोकस्ड भक्ति मूवमेंट ये है। इनकी फिलॉसफी क्या कहती है, Basaveshwara Lingayats theology was a form of qualified non dualism, जहां पर इंडिविजुअल यानी कि आत्मा की जो एक इंडिविजुअल की सोल है is the body of God, ठीक है। सॉरी फॉर द पॉज, बीच में कॉल आ गया था। तो यहाँ पर क्या बात की गई है कि इंडिविजुअल की जो सोल है is the body of God, ठीक है, वो भगवान मतलब सोल में भगवान समाये हुए हैं, ये इनकी फिलॉसफी थी। And there is no difference between Shiva and आत्मा, यानी कि आपकी आत्मा में शिवा में कोई डिफरेंस नहीं है। वैसे ही बौद्धिज्म और जैनिज्म के बारे में भी पूछा जाता है उनकी फिलॉसफी के बारे में, ठीक है। बहुत सारे धर्म ऐसा भी बोलते हैं कि आत्मा और गॉड का कोई कनेक्शन नहीं है, बट यहाँ पर उल्टा बोला जा रहा है बसवेश्वरा कि आपकी जो आत्मा है is the body of God, वो भगवान की। यहाँ पर इनके फेमस वर्क के बारे में भी डिस्कस कर लेते हैं। Basaveshwara spread social awareness through poetry, popularly known as Vachanas. Basavanna rejected gender और सोशल डिस्क्रिमिनेशन, ठीक है, superstition and rituals, but introduce Ishtalinga necklace with an image of Shivalinga to every person regardless of his her और हर भरत, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, शिवलिंग की एक नेकलेस वो देते थे, राइट। तो ये पूरा लॉर्ड बसवेश्वरा के बारे में हमने जान लिया। और लिंगायट्स कौन है आप सबको पता है, एक कम्युनिटी है जो शिव फोकस्ड भक्ति मूवमेंट या शिव फोकस्ड फॉलो करती हैं, राइट, शिवा को फॉलो करती हैं। आईएमडी बहुत सारे जो अलर्ट इशू करती हैं, orange, red, white. IMD issue orange alert for east Vidarbha warns of heavy rainfall. तो आईएमडी के बारे में जान लेते हैं। बस वही है यार, हर जगह भी मानसून चल रहा है। अभी ये हमारी वीडियो लेट आने का कारण भी आपको मानसून ही है, क्योंकि इंटरनेट कनेक्टिविटी आती नहीं है। आईएमडी यानी कि इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट, ज्योग्राफी है, नेशनल मेट्रोलॉजिकल सर्विसेज पूरे ऑल ओवर इंडिया बताती है। 1875 में बनी थी, मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस के अंदर आती है, हेडक्वार्टर नई दिल्ली है। जितने भी heat wave, cold wave, heavy rains ये सब बताती है कौन, आईएमडी। नाउ अब बात करते हैं कुछ एडिटोरियल्स की। सबसे पहला एडिटोरियल है India must not play down the COVID nineteen tragedy as world hurt public confidence. देखिए कोविड नाइन्टीन दो हज़ार बीस, यूएस हेल्थ मिनिस्टर, यूके, इन सब ने क्या सोचा कि इंडिया में क्या हो रहा है, कंपेरेटिवली कम डेथ हो रही है। सिंपल सी बात है यार, इतना ज़्यादा लोग हैं तो पर कैपिटा पॉपुलेशन तो कम ही मिलेगा हमें, चाहे हमारे यहाँ कितने हैं, बिलियन हैं, 1.2 बिलियन हैं, या अगर सपोज मान के चलो हमारे 10 बिलियन होते, अगर 1 लाख की डेथ होती, सिर्फ 1 लाख की डेथ मैं कह रहा हूँ, इतने बिलियन, 10 बिलियन में से 1 लाख की डेथ होती तो और कंट्री के मुकाबले हमारी जो कंट्री है उसमें यही बोला जाता है कि पर कैपिटा डेथ जो है कम हुई है एज़ पर पॉपुलेशन। तो वैसे ही यूएस ने, यूके ने इंडिया के बारे में स्टार्टिंग में बोला था कि कोई ज़्यादा डेथ नहीं हुई है, बट जैसे जैसे सेकेंड वेव आती है पता चलता है कि हॉस्पिटल भरे जा रहे हैं, सिनारियो बहुत ज़्यादा ख़राब है, इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत कम है, मेडिकल ऑक्सीजन है नहीं, जो केसेस हैं बढ़ते जा रहे हैं और प्रीवियस डेथ से अभी के डेथ बहुत ज़्यादा हैं, तो ये बहुत ज़्यादा बुरी बात थी। इवन ट्यूसडे स्टेटमेंट भारती प्रवीण जो पवार हैं, state of health and family welfare है मिनिस्टर राज्यसभा में, उन्होंने बोला कि कोई uh, जो ऑक्सीजन की वजह से डेथ ही नहीं हुई है। तो इस पर कांग्रेस लीडर के सी वेणुगोपाल ने कहा कि हम प्रिविलेज मोशन जो है पास करेंगे। अब ये एक प्रिविलेज मोशन हम लास्ट में डिस्कस करते हैं इस एडिटोरियल के कि ये क्या है, ये प्रीलिम्स में पूछा जाएगा, ठीक है। टेक्निकली सिंपल सी बात है, ये सही भी है क्योंकि किसी भी एक डेथ सर्टिफिकेट में ये नहीं लिखा होगा कोविड नाइन्टीन पेशेंट के कि इसका जो डिमाइस है due to the lack of oxygen हुआ है, राइट। तो एट द एंड यहाँ पर यही बोला गया है कि कहीं ना कहीं अभी हमें स्टेट इंफ्रास्ट्रक्चर जो हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर है उस पर काम करना चाहिए, बट प्रीलिम्स के लिए एक ये है प्रिविलेज मोशन के बारे में भी हम डिस्कस करेंगे। Now UPSC general studies paper two polity में प्रिविलेज मोशन आपसे पूछा जाएगा। जनरली क्या होता है, जितने भी एमपीज होते हैं, एमएलए होते हैं, उनको प्रिविलेजेस दिए जाते हैं मिनिस्टर्स को जनरली, और it is concern with the breach of parliamentary privilege by minister, but वो कभी-कभी ब्रीच कर देते हैं, क्या चीज़ नहीं बोलना चाहिए, क्या चीज़ बोलना चाहिए, ये सब चीज़ें। बी ब्रीच ऑफ प्रिविलेज होता क्या है, ये कुछ अधिकार दिए हैं, कुछ इम्यूनिटीज़ दी गई हैं जो एम पीज़ को मिलती हैं individually and collectively, so they can effectively discharge their function. मतलब कभी-कभी आपने देखा है एमपी और एमएलए कितना ज़्यादा, जनरली एमपी के बारे में बात करूंगा, लोकसभा और राज्यसभा में कितना चढ़ के बनते हैं, चढ़ के बोलते हैं, चौड़ा बन के बोलते हैं। ये किस वजह से? क्योंकि उन मेंबर्स को, उन मंत्रियों को क्या है, कुछ अधिकार दिए गए हैं ताकि आप अपने को अच्छे से एक्सप्रेस कर पाएँ, चाहे उसमें आपको चिल्ला के बोलना पड़े या रो के बोलना पड़े, आप बोल सकते हैं। When any of these rights and immunities are disregarded, the offence is called breach of privileges. But जब कभी-कभी ऐसे ही एमपी जो हैं इन चीज़ों को और ज़्यादा लाइन क्रॉस कर देते हैं, तब इसे ब्रीच ऑफ प्रिविलेजेज मोशन कहते हैं under the law of parliament. जैसे सभी को पता है कि ऑक्सीजन की कमी से डेथ हुई थी, बट गवर्नमेंट के डाटा में किसी सर्टिफिकेट में ये नहीं लिखा गया, तो एमपी ये थोड़ी ना बोलेंगे जो मेन राज्यसभा या लोकसभा में कि यार ऑक्सीजन की वजह से डेथ ही नहीं हुई है अपने जो है अपनी पार्टी को बचाने के लिए, राइट। तो ये चीज़ याद रखना कि ये उनका राइट है कि इम्यूनिटी दी गई है कि आप कुछ भी बोलें, पर एक बियॉन्ड द लाइन क्रॉस ना करें। तो दूसरा है आर्टिकल 105 में कॉन्स्टिट्यूशन में जो है प्रिविलेजेस के बारे में डिस्कस किया गया है। क्या पार्लियामेंट प्रेसिडेंट को भी प्रिविलेज देता है? Parliament privilege do not extend to, parliament के प्रिविलेज तो नहीं मिलते, बट संविधान प्रेसिडेंट को अपने कुछ प्रिविलेज देता है। ये चीज़ याद रखना, पार्लियामेंट का इंटीग्रल पार्ट है प्रेसिडेंट। लोकसभा राज्यसभा प्रेसिडेंट बोलते हैं, है ना, बट जो पार्लियामेंट के प्रिविलेजेस हैं वो प्रेसिडेंट तक एक्सटेंड नहीं किए गए हैं। ये प्रीलिम्स में याद रखना, क्योंकि डायरेक्टली जब आपसे पूछा जाएगा कि पार्लियामेंट के क्या प्रिविलेजेस प्रेसिडेंट को भी दिए गए हैं, नहीं, आंसर है नहीं, ठीक है। आर्टिकल 361 कॉन्स्टिट्यूशन में इनके बारे में लिखा गया है। ओके, चलिए नाउ नेक्स्ट एडिटोरियल डिस्कस कर लेते हैं। The revival of monsoon has overwhelmed Mumbai. देखिए यहाँ पर क्या है, मुंबई में आप सबको पता है मुंबई की बारिश, मानसून आ जाता है तो फिर दो मिनट में सड़कें जो सड़कें हैं भर जाती हैं। तो मुंबई को चाहिए एक बहुत अच्छा ड्रेनेज सिस्टम, जैसे इंडस वैली सिविलाइजेशन में था, और दूसरा इंफ्रास्ट्रक्चर, ठीक है, हमें स्ट्रेंथन करेंगी। थ्री वेदर स्टेशन मुंबई में ये देखने को मिला है कि लेवल ऑफ रेनफॉल बहुत ज़्यादा दिखा रहा है, शो कर रहा है, ठीक है। महालक्ष्मी, सांता क्रूज यहाँ पर, तो यहाँ पर मुंबई स्पेसिफिक है, वही है, इंफ्रास्ट्रक्चर की ज़रूरत है। आप सब लोगों ने मीम से भी देखे होंगे किस तरह से गाड़ियाँ डूब जाती हैं, राइट। कैटास्ट्रॉफिक फ्लड आया था मुंबई और चेन्नई में 2005-2015 में, और बहुत ज़्यादा मैनेजमेंट जो प्लान्स हैं जो सही नहीं बैठे थे, ठीक है, नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी के द्वारा। और बाद में ministry of housing and urban affair के अंदर एक स्ट्रॉम वाटर ड्रेनेज मैनुअल यहाँ पर सेटअप किया था, ठीक है। तो इस तरह से ही हमें एडवांस टेक्नोलॉजी का यूज़ करना चाहिए। इंडिया को डायरेक्टली तालिबान के साथ जो है बात करनी चाहिए, जो तालिबान के लीडर्स हैं। यहाँ पर क्या हुआ है अफगानिस्तान में, जैसे जैसे यूएस ने अपने ट्रूप्स को विड्रॉल किया है, तो न्यू दिल्ली ने डिसाइड किया है कि किस तरह से हम तालिबान के साथ डायरेक्ट बात करें, ठीक है, ऐसा एक्सपर्ट कहते हैं। जैसा पहले भी है, इंडिया ने अपने जो कंसल्टेट हैं कांधार में, अपने डिप्लोमेट्स हैं आईटीबीपी के पर्सनल के स्टेशन किए थे, वहाँ से हटाना शुरू कर दिया ताकि उनकी जान को खतरा ना हो। बट एट द एंड यहाँ पर क्या है, इंडिया को अपनी अफगान जो पॉलिसी है उस पर चेंज लाने पड़ेंगे, क्योंकि अफगानिस्तान में हमारे बहुत सारे प्रोजेक्ट भी हैं। तो इंडिया को अब क्या करना चाहिए, तालिबान के लोगों से डायरेक्टली ओपन टॉक्स करनी चाहिए। ओपन टॉक्स का मतलब ये नहीं है कि हम उनको रिकग्निशन दे रहे हैं, ठीक है, ओपन टॉक्स का मतलब ये नहीं है कि हम उनको रिकग्निशन दे रहे हैं, सिर्फ हम उनसे बात करेंगे कि किस तरह से सिविलियंस को बचाया जा सकता है। अगर जो नई दिल्ली है अगर तालिबान के साथ ओपन टॉक करती है, बट उस समय इंडिया के लिए भी एक नेगेटिव पॉइंट है कि मे बी जो अशरफ गनी है अफगानिस्तान के जो प्रेसिडेंट हैं वो चाइना के टुवार्ड्स ज़्यादा झुक जाएं, एससीओ के टुवार्ड्स ज़्यादा झुक जाएं, ठीक है, ये भी हो सकता है। तो कहीं ना कहीं हमें अफगानिस्तान को लेके चलना होगा तालिबान के साथ ओपन टॉक करने के लिए, ठीक है। आ, इंडिया को बहुत सिंपल सी बात है, ओपन इंगेजमेंट करना चाहिए, ठीक है। और अगर हम ओपन टॉक्स कर रहे हैं इसका मतलब ये नहीं है कि हम तालिबान के साथ इंगेज हो रहे हैं या टॉलरेट कर रहे हैं उनको, राइट। तो दूसरा, तालिबान ही वही है जिसने 1999 में हाईजैक किया था आईसी 814 जो विमान है, ओके। तो एट द एंड हमारे अफगानिस्तान में बहुत सारे जो प्रोजेक्ट हैं वो चल रहे हैं, तो उसको चलते हुए ये लंबे समय तक ये टेम्पररी ही बना रहे और उसके बाद ख़त्म हो जाए, इसलिए तालिबान से मिलके हमें बात करनी पड़ेगी, राइट। यहाँ पर कोविड नाइन्टीन पैकेज से रिलेटेड है, वर्क फोर्स की शॉर्टेज है, इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा नहीं है, वही घिसा पिटा है, आपको ये पढ़ना नहीं है, right. OPEC OPEC country to set up crude production will ease rising prices and balance domestic and global priorities. OPEC, देखिए ओपेक कंट्री और नॉन ओपेक कंट्री या ओपेक प्लस कंट्रीज में हमेशा यही रहता है। जैसे रशिया है वो ओपेक कंट्रीज में नहीं आती है, तो वो क्या करती है रशिया, रशिया कहेगी कि नहीं हम बहुत ज़्यादा प्रोडक्शन बढ़ाएंगे। ओपेक कंट्रीज़ क्या कहेंगे कि ओपेक कंट्रीज़ वो कंट्रीज़ हैं जो मैक्सिमम ऑयल का प्रोडक्शन करती हैं और बेचती हैं। तो ओपेक कंट्री क्या चाहती हैं कि हम से कम से कम ऑयल का प्रोडक्शन करें ताकि डिमांड बढ़े और हमारे हमको ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हो। बट रशिया क्या चाहेगा, रशिया ये कहता है कि नहीं हमें ऑयल का प्रोडक्शन बढ़ाएंगे ताकि हमको फ़ायदा हो, हम ज़्यादा से ज़्यादा तेल बेच पाएँ। तो यही दोनों के बीच में एग्रीमेंट चलता रहता, हमेशा यही चीज़ें होती हैं। अब दोनों ही ब्लॉक ने ये बोला है कि हम एक क्रूड प्रोडक्शन चार लाख बैरल्स पर डे का सेटअप करेंगे अगस्त से, मतलब हम एक दिन में चार लाख बैरल्स को सेटअप करेंगे। एक बैरल का मतलब होता है 159 लीटर्स, एक बैरल का मतलब कितना होता है 159 लीटर्स, राइट। ये चीज़ याद रखना। So the output boost in the response to rising prices is the wake of rebound. वही है कि यार एक तरफ से अगर आउटपुट कम कर दिया जाए तो ऑयल के डिमांड जो है बढ़ जाएगी। तो आई थिंक ये मैंने दोनों चीज़ें आपको बता दी हैं, इसमें ओपेक और ओपेक प्लस कंट्रीज़ के बीच में क्या एग्रीमेंट नहीं बैठता है। ओपेक प्लस कंट्री कौन है? UPSC general studies paper, paper two international institution और ग्रुपिंग में पूछा जाएगा। Non OPEC countries which export crude oil are term as OPEC plus countries, मतलब जो ओपेक के अंदर नहीं आती बट फिर भी क्रूड ऑयल को बेचती हैं वो ओपेक प्लस बोली जाती हैं। ओपेक प्लस में अजरबैजान, रशिया, देखो ये रशिया मेन है। अब इनका अलग ब्लॉक बना है, मतलब ये ओपेक कंट्रीज में नहीं आती बट फिर भी ऑयल को एक्सपोर्ट करती हैं। अब ये कहेंगे नहीं हम तो लगातार ऑयल को बढ़ाते रहेंगे। ओपेक कंट्रीज़ कौन है? ओपेक कंट्रीज़ भी हैं, जैसे इनका हेडक्वार्टर वियना में है। जनवरी OPEC member is open to any country that is substantial exporter of oil, जो भी ऑयल को बेचता है वो ओपेक का पार्ट बन सकता है, ठीक है। चौदह मेंबर हैं जैसे ईरान, इराक, कुवैत। अब ये पहले से ही मेंबर रह चुके हैं। इनका ये इनका Nigeria, Gabon, Equatorial Guinea, Republic of Congo, Angola, Ecuador, Venezuela, ये सब क्या करती हैं, ये एक साथ चौदह मेंबर कंट्रीज हैं, ये बोलती हैं कि हम प्रोडक्शन कम करेंगे, और ओपेक प्लस क्या कहेंगे, प्रोडक्शन हम ज़्यादा करेंगे। तो यही है, और मैंने यहाँ पर ऑफिशियल लिंक भी दिया हुआ है, ठीक है। तो ओपेक कभी भी कभी भी पूछा जाए तो आप कहोगे कि हाँ जो ऑयल को एक्सपोर्ट करता है। उसके बाद नेक्स्ट है light weight anti tank missile test किया डीआरडीओ ने, उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है बट डीआरडीओ के बारे में जल्दी से कर लेते हैं। डीआरडीओ ये स्टेब्लिश हुआ था world class science and technology based India में, और डीआरडीओ 1958 में स्टेब्लिश हुआ था। तीन चीज़ों को डीएसओ, टीडीई, टीडीडीपी, ये अलग अलग पहले यूनिट हुआ करती थी, इन दोनों को कंबाइन करके, इन तीनों को कंबाइन करके डीआरडीओ में रखा गया। मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंदर ये काम करती हैं। Government delays release of electoral bond data, तो finance minister told the Rajya Sabha that it need more time to furnish data on the sale of electoral bond. देखिए एक एमपी एक्टिविस्ट हैं कन्हैया कुमार का आपने नाम सुना होगा, तो उन्होंने ये बोला था कि कितने सेल हुए हैं इलेक्टोरल बॉन्ड की वो हमें बताइए। तो अभी राज्यसभा में ये बोला गया फाइनेंस मिनिस्टर के द्वारा कि हम थोड़ा सा और टाइम चाहते हैं, राइट। तो इन्होंने क्या बोला था, जो कन्हैया कुमार है, that the details had been provided to him by the State Bank of India two month ago in reply to his right to information application. तो कन्हैया कुमार ने आरटीआई डाली थी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया से कि आप क्या कीजिए, कितने इलेक्टोरल बॉन्ड हैं वो बताइए। तो फाइनेंस मिनिस्टर इस पर ये कह रही हैं कि हमें कुछ टाइम और चाहिए। Now electoral bond general studies paper two transparency accountability में ये पूछा जाता है। और इलेक्टोरल बॉन्ड बहुत सिंपल है यार, 2018 में ये आया था। और इस पर यह होता है कि अगर आप किसी पॉलिटिकल पार्टी को फंडिंग दे रहे हैं तो डायरेक्टली आप कैश में नहीं दे सकते, अब आपको इलेक्टोरल बॉन्ड खरीदना पड़ेगा। ये एक हज़ार का भी हो सकता है, दस हज़ार, एक लाख, दस लाख, एक करोड़ इनके डिनोमिनेशन में होता है और बिना किसी मैक्सिमम लिमिट के। अब यहाँ पर होता क्या है, ये बॉन्ड आपको कहाँ से खरीदने पड़ेंगे, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया आपको ये बॉन्ड देगा जो पंद्रह दिन के वैलिड होते हैं, यानी कि आपने स्टेट बैंक ऑफ इंडिया से ख़रीदा और पंद्रह दिन के अंदर आपको किसी पॉलिटिकल पार्टी को वो बॉन्ड देने पड़ेंगे ताकि वो भी रिन्यू करा पाएँ।
और इलेक्ट्रल बॉन्ड आप उन्हीं पार्टी को डोनेट कर सकते हैं जिसने प्रीवियस लोकसभा या स्टेट इलेक्शन में एक परसेंट जो वोट हासिल किया होगा according to representation of people act. अगर एक परसेंट भी नहीं है, बहुत बार ऐसा भी होता है ना, कोई कैंडिडेट या कोई पार्टी होती है जिसको एक परसेंट वोट भी नहीं मिला रहता है, ठीक है, तो क्या होगा, पाँच भी वोट नहीं मिले हैं, पाँच सौ चालीस हैं तो पाँच भी वोट नहीं मिले हैं, तीन वोट मिले हैं, तो उस पॉलिटिकल पार्टी को आप डोनेशन नहीं दे सकते हैं, राइट। कोई भी पर्सन इसको इंडिविजुअल खरीद सकता है, इधर सिंगली और jointly with other individuals. Donors name उसका मेंशन नहीं होता है, right. For example there have been some occasion when the government had deviated from the specified periodicity of issuance of this bond. कभी कभी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया एक तो फिक्स है लिमिट कि इतने जनवरी से जुलाई से फिर अप्रैल में ये स्टेट बैंक ऑफ इंडिया देगी, बट कभी कभी इलेक्शन पहले भी आ जाएंगे तो इलेक्टोरल बॉन्ड आप खरीद सकते हैं। देखिए एक इसकी नेगेटिव बात यह है कि यार डोनर का नाम नहीं है तो ट्रांसपेरेंसी नहीं है। दूसरा देखो एक और ये है कि मैक्सिमम लिमिट नहीं है इसमें, ठीक है, मैक्सिमम लिमिट नहीं थे। पहले क्या था कि आप जो अपना प्रॉफिट का, जो कंपनी अगर मुकेश अंबानी अगर बीजेपी को डोनेट करना चाहती है तो सिर्फ अपनी कंपनी के प्रॉफिट का पाँच से दो परसेंट कर सकती थी, ठीक है, या पंद्रह परसेंट कर सकती थी। बट अब यहाँ पर मुकेश अंबानी के पास कोई लिमिट नहीं है, तो वो डायरेक्टली, अब इससे क्या होता है, ब्लैक मनी की बैक चैनलिंग हो सकती है, ठीक है, ब्लैक मनी बहुत ज़्यादा आ सकता है, ठीक है। पहले क्या था, seven point five percent of corporate donation ही था, अब कोई मैक्सिमम लिमिट ही नहीं है, राइट। ना वर्ल्ड लेवल के बारे में बात करते हैं। UK wants new trade deal for North Ireland और European Union rebuff Britain demand for renegotiation on post Brexit trade agreement. अब ब्रेग्जिट हो चुका है, आप सबको पता है, ब्रिटेन अलग हो चुका है, तो अब सिंपल सी बात है, ट्रेड है, डॉक्यूमेंट है, ये सब सारे चेंज करने पड़ेंगे, right. Now climate cooperation depends on overall ties. China ने यूएसए को बोला क्लाइमेट कोऑपरेशन करना है तो सभी लोगों को मिलकर आगे काम करना पड़ेगा। पच्चीस किल्ड डैम्स डैमेज, सेंट्रल चाइना में डैम टूटा और पच्चीस लोग मारे गए, ठीक है। अब नेक्स्ट जो ये वाला है न्यूज़, ये देखिए लिवरपूल वाला, ये हम डिस्कस कर लेते हैं। तो यूनेस्को ने अभी लिवरपूल को वर्ल्ड हेरिटेज स्टेटस से हटा दिया। ये एक इंग्लिश सिटी है लिवरपूल, इसको हटा दिया गया। इसके पीछे रीज़न क्या दिया गया कि हमें जो है इंक्लूडिंग एक, हमें एक नई बिल्डिंग मिल चुकी है, मतलब जो पुरानी बिल्डिंग है उसको भूल जाओ आप, नई बिल्डिंग उनको मिल चुकी है जिसमें फुटबॉल स्टेडियम भी है, undermine the attractiveness of its Victorian dock. तो यहाँ पर लिवरपूल से अच्छी हमें एक नई सिटी मिली है जहाँ पर फुटबॉल स्टेडियम भी है। लिवरपूल को हालांकि दो हज़ार चार में वर्ल्ड हेरिटेज साइट में रखा गया था कल्चरल लैंडमार्क की तरह, such as Great Wall of China और ताजमहल की तरह, बट इसको अब हटा दिया है। इससे पहले क्या किसी को हटाया? यस, दो हज़ार सात में एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को हटा दिया गया था क्योंकि उसमें बहुत ज़्यादा पोचिंग और हैबिटेट लॉस हो रहा है। अगर आप हेरिटेज साइट को वो कर रहे हैं तो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में सरकार को भी कानून बनाने पड़ेंगे स्ट्रॉन्ग, क्योंकि यूनेस्को अगर वो अगर किसी को वर्ल्ड हेरिटेज साइट बना रही है तो उसको फंडिंग भी देती है कि आप इसको कैसे कंजर्व करोगे, ये सब चीज़ें। बट आप ये चीज़ें नहीं कर रहे हैं तो आपको हटा दिया जाएगा। वैसे जनवरी 2009 में when four lane motorway bridge was built over the river, एक रिवर में दिया था उसमें से मोटर लेन बना दी, बताओ, ठीक है, उस कंट्री ने, तो उसको भी हटा दिया गया। तो ये सब चीज़ें हमने डिटेल में देख ली। उसके बाद लास्ट है एक बिजनेस पेज की news, IBBI amends insolvency rules to help improve transparency. अब यहाँ पर क्या है, देखो इंसॉल्वेंसी आया है तो आईबीबीआई अमेंड करने वाला है इंसॉल्वेंसी की रूल्स। तो अब आपको ये न्यूज़ तभी समझ में आएगी जब इंसॉल्वेंसी पता होगा और आईबीबीआई पता होगा। नाउ लास्ट करते हैं national company law appellate tribunal. अब जनरली होता क्या है, बहुत सिंपल है, आप लोगों को बता दूं। सपोज कोई एक कंपनी है, कोई बिजनेसमैन है, कोई इंडिविजुअल है, कोई आ, जो है फाइनेंस कंपनी है, उसने लोन लिया, सपोज एसबीआई से लिया या किसी से भी लिया, किसी एक इंडिविजुअल से से भी लिया, राइट। तो अब इसमें क्या होता है, बैंक से लिया वगैरह, एक सिंपल सा है, एक इंडिविजुअल ने बैंक से पैसा लिया अपनी कंपनी खड़ा करने के लिए, पैसा लिया और इसने अपना स्टार्टअप चलाया। सपोज कोविड नाइन्टीन आ गया बीच में और इनका बिजनेस नहीं चला, तो अब ये पैसे वापस नहीं कर पाया, तो इसी केस को क्या कहेंगे, इंसॉल्वेंसी। तो बैंक के पैसे वापस नहीं हो रहे हैं तो इसको इसको क्या कहेंगे, इंसॉल्वेंसी। अब यही अगर कोर्ट बता दे कि लीगल तरीके से अगर लीगल टर्म जुड़ जाए कि ये पैसे वापस नहीं कर पा रहा है, तो उसे क्या कहेंगे, बैंक्रप्सी। नाउ अब होता क्या है, एक बोर्ड बनाया जाता है, ठीक है, बोर्ड का नाम है आईबीबीआई, जिसे insolvency and bankruptcy board of India कहते हैं, राइट। अब ये बोर्ड क्या करती है, अगर वो उसमें क्या होता है, अगर पैसे देने होते हैं, सपोज मान के चलो उनको लगता है कि इसको कुछ पैसे देने से इसका जो बिजनेस है और ज़्यादा बूस्ट हो जाएगा, तो आईबीबीआई बोर्ड वही करता है, उसको पैसे देता है ताकि वो वापस लौटा पाए। अगर वो देखता है कि ये पैसे कभी वापस नहीं लौटा पाएगा, तो जो उसने कोलेट्रल दिया है, जो उसका बिल्डिंग है, उनको बेच देता है, और जितने भी शेयर होल्डर हैं जिनको पैसे मांगे हैं, जैसे एसबीआई से पैसे मांगे हैं, पीएनबी से मांगे हैं, तो उनको वापस कर देता है, राइट। नाउ यहाँ पर है, सबसे पहले कमेंट देख लेते हैं। सर क्या आप क्लेट के पॉइंट ऑफ व्यू से भी न्यूज़? यस, उसके पॉइंट ऑफ व्यू से भी होती है, सेम जनरली जो फॉर्मेट रहता है वो सेम रहता है। चलिए आज की how to prepare ethics in, आपको गिवन नंबर पर कॉल करनी है, ठीक है, हम आपको एक्सप्लेन करेंगे, राइट। आज का एंड कोड रखते हैं फिर से रेन।